बच्चों, हम कक्षा 11 की हिंदी पढ़ रहे हैं। हमारी पाठ्य पुस्तक का नाम है वितान और वितान के अंतर्गत हम अध्याय 4 का अध्ययन कर रहे थे बच्चों, जिसका नाम है भारतीय कलाएँ। हम भारत की कलाएँ, चित्रकला, नृत्य कला और संगीत कला के बारे में पढ़ चुके हैं कि वो किस तरह हमारी संस्कृति से जुड़ी हुई है, किस तरह वो मनोरंजन का साधन है और किस तरह वो हमारी एक प्राचीन परंपरा को बनाए हुए हैं। तो हम इन भारतीय कलाओं को जान चुके हैं कि लोक कलाओं से निकल करके किस तरह ये शास्त्रीय रूप में मतलब बंधी हुई है। तो इन कलाओं को हम तीनों को जान चुके हैं। आज हम बच्चों हमारी पाठ्य पुस्तक वितान में भारतीय कलाओं से संबंधित कुछ प्रश्न आए हैं, उनको हम उत्तर सहित जानने का प्रयास करेंगे। हमारा पहला प्रश्न है, कला और भाषा के अंतर संबंध पर आपकी क्या राय है, लिखकर बताइए। जब हमने पाठ को पढ़ना शुरू किया था तब हमने कला और भाषा के बारे में जाना था। बच्चों, हम अपनी किसी भी अभिव्यक्ति को प्रकट करने के लिए, किसी भी चीज़ को अभिव्यक्त करने के लिए यानी बताने के लिए भाषा का प्रयोग करते हैं। मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो मैं अपनी भाषा बोल करके, यानी बोल करके जिन शब्दों को मैं बता रही हूँ उनको मैं अभिव्यक्त कर रही हूँ, तो उसके लिए मुझे भाषा की आवश्यकता होती है। उसी प्रकार कला के माध्यम से भी हम क्या कर सकते हैं, अपनी बातों को अभिव्यक्त कर सकते हैं। जैसे भाषा के माध्यम से अभिव्यक्त कर सकते हैं, उस तरह कला के माध्यम से कर सकते हैं, जैसे चित्रों के माध्यम से, गायन के माध्यम से, नृत्य की मुद्राओं के माध्यम से। तो यहाँ प्रश्न हमारा ये है, कला और भाषा के अंतर संबंध पर, कला और भाषा में क्या अंतर संबंध है, यानी अंदरूनी आंतरिक क्या संबंध है, उस पर आपकी क्या राय है, उसको लिख करके हमको यहाँ बताना है। तो देखो बच्चों, कला और भाषा का अंतर संबंध। कलाओं की अपनी भाषा होती है, हर कला की अपनी एक भाषा होती है। मैं बोल के आपको पढ़ा रही हूँ, मैं बोलचाल से आपको पढ़ा रही हूँ, जबकि कला है जो बिना बोले अपने आप को व्यक्त करती है। जैसे हम अपने आसपास के परिवेश, प्रकृति या भावों और विचारों की भाषा में व्यक्त करते हैं। इसका अभिप्राय यह है कि भाषा हमारे भावों और विचारों को व्यक्त करने का साधन है। यानी भाषा क्या है? जो शब्द, जो ध्वनि मेरे मुंह से निकल रही है या जो ध्वनि हमारे मुंह से निकलती है, उसे हम भाषा के रूप में व्यक्त करते हैं। इसका क्या अभिप्राय होता है कि जो ये भाषा है, जो ये ध्वनि के रूप में निकल रही है, ये हमारे भावों और विचारों को अभिव्यक्त करने का एक साधन है। और कलाओं के माध्यम से यदि हम देखें, जैसे चित्रकारी, संगीत या नृत्य के माध्यम से भी हम अपने आसपास के परिवेश, प्रकृति तथा भावों और विचारों को अभिव्यक्त करते हैं। जिस प्रकार हम भाषा से बोलचाल के, जैसे मैं आपको बता सकती हूँ कि मेरे चारों ओर का भी परिवेश कैसा है, प्रकृति कैसी है, मौसम कैसा चल रहा है, या मेरे भाव क्या है, मतलब व्यक्ति निराश है, व्यक्ति खुशी है, दुख है, अवसाद में है, तो ये सब चीज़ें हम भाषा के रूप में व्यक्त करते हैं। यदि इन्हीं चीज़ों को हमें चित्रकारी, संगीत या नृत्य के माध्यम से प्रस्तुत करना हो तो हम किस प्रकार करेंगे? मानो हमें समुद्र की लहरें दिखानी है, हम प्रत्यक्ष रूप में देख करके बता सकते हैं लहरें ऊपर आ रही है, नीचे जा रही है। लेकिन यदि एक चित्रकार होगा तो वो समुद्र की लहरों को चित्र के रूप में प्रस्तुत करेगा, किस तरह ऊपर जाती हुई लहरें हैं और किस तरह नीचे आती हुई लहरें हैं। संगीत मान लो चिड़ियों का चहचहाना है, मतलब किसी भी चीज़ की आवाज़ है तो उसको हम संगीत के माध्यम से व्यक्त कर सकते हैं। इसके अलावा नृत्य के माध्यम से हम विभिन्न प्रकार की मौद्रिक जो हमारी मतलब मुद्राएँ जो होती है उनके माध्यम से हम अपने भावों को अभिव्यक्त कर सकते हैं।
देखो, हम जो कुछ देखते सुनते हैं उसे किसी ना किसी रूप में और नए नए तरीके से अभिव्यक्त करना चाहते हैं। हम जो कुछ भी देखते हैं सुनते हैं उसे हम प्रकट करना चाहते हैं, नहीं पर अपने अंदर ही अंदर कोई बात को रख नहीं सकते, लेकिन हमको सबको वो चीज़ दिखानी है तो उसको हम किसी ना किसी रूप में अभिव्यक्त करते हैं। जैसे समुद्र में उठती गिरती लहरों को देखकर चित्रकार उसे रंगों से सजाता है। अभी मान लो चित्रकार इस तरीके की लहरें बना रहा है, इसका मतलब चित्रकार क्या कहना चाह रहा है कि समुद्र में लहरें उठ रही है। चाहे तो वो ये भी बना सकता है, अब तो चित्रकार बता सकता है कि पानी अभी स्थिर है। क्या है? पानी अभी स्थिर है, यानी उसको बोलने की आवश्यकता नहीं है। उस चित्र के माध्यम से आपको समझा देता है कि चित्र में लहरें उठ रही है, यानी समुद्र में लहरें हैं और या पानी अभी स्थिर है। चिड़ियों की चहचहाट को गायक स्वरों में जगाता है, यानी चिड़ियाएं किस प्रकार सुबह सुबह का कलरव करती है, किस प्रकार चहचहाती है, उसे गायक अपने स्वरों में सजाता है। और नर्तक विभिन्न भावों को विभिन्न मुद्राओं में सजाता है। जो नर्तक होता है कथक के माध्यम से, कथकली है, भरतनाट्यम है, बहुत सारे कुचिपुड़ी नृत्य, बहुत सारे आपने देखा होगा नृत्यों के माध्यम से, मुख की मुद्राओं के माध्यम से, मुख के हाव भाव से और हाथों की मुद्राओं के भाव से क्या करता है, अपने भावों को अभिव्यक्त करता है। इस प्रकार कलाकार कभी चित्रों में, कभी गीतों में और कभी नृत्य में और कभी संगीत में अपने भावों और विचारों को अभिव्यक्त करता है। इससे स्पष्ट होता है कि कला और भाषा का घनिष्ठ अंतर संबंध है। चित्रकार की रेखाएं और रंग, गायक व संगीतकार के स्वर तथा नर्तक की विभिन्न मुद्राएं भाषा का कार्य करती है। देखा आपने, जिस प्रकार हम अपनी चीज़ को बोल करके व्यक्त कर सकते हैं हमारी कोई भी भाव को, उसी प्रकार चित्रकार जो होता है वो क्या करता है, उसकी जो रेखाएं और रंग है, गायक और संगीतकार के स्वर तथा नर्तक की विभिन्न मुद्राएं, जो नृत्य करने वाला व्यक्ति है उसकी विभिन्न मुद्राएं भाषा का कार्य करती है। इसके बिना कला प्रभावहीन हो जाती है। जब तक हम कला को समझ नहीं पाएंगे, मान लो कोई चित्र बना दिया हमने, लेकिन हम उस चित्र को समझ ही नहीं पा रहे हैं, तो चित्रकार की जो कला है, जो चित्रकला है, वो प्रभावहीन हो जाएगी। कोई व्यक्ति यदि नृत्य कर रहा है और नृत्य करते हुए हमें समझ में ही नहीं आ रहा है कि किस बात पर नृत्य कर रहा है या किस चीज़ में क्या बताना चाहता है, मतलब कोई कहानी है जिसके ऊपर कोई उसको नृत्य के रूप में प्रस्तुत कर रहा है, तो वो क्या बताना चाहता है, जब तक उसकी मौद्रिक या भाव, उसकी हाव भाव भंगिमा हमको समझ में नहीं आएगी, तब तक हम ये नहीं समझ पाएंगे कि ये क्या बता रहा है। तो उसके हाव भाव भंगिमा को समझने के लिए जो नृत्य करने वाले नर्तक होते हैं वो तरह तरह की मुद्राएं बनाते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, भारतीय कलाओं और भारतीय संस्कृति में आप किस तरीके का संबंध पाते हैं? देखो बच्चों, भारतीय कलाओं और भारतीय संस्कृति में बहुत गहरा संबंध है। हर कला एक संस्कृति के साथ जुड़ी हुई है। हर कला एक तीज, त्योहार, पर्व, उत्सव, शादी ब्याह, जन्म से लेकर मृत्यु के अंतिम संस्कार तक हमारे यहाँ जो 16 संस्कार होते हैं उनसे ये सारी कलाएं जुड़ी हुई है। अब आप देखो, भारतीय कलाओं और भारतीय संस्कृति में हम घनिष्ठ संबंध पाते हैं। भारत विभिन्न संस्कृतियों वाला देश है, भारत विविधताओं में एकता वाला देश है, यानी यहाँ बहुत सारी मतलब विविधताएं हैं, अलग अलग चीज़ों में अलग अलग रंग बिरंग होते हुए भी सारी चीज़ एक है। विविधता हमारी पहचान है। विभिन्न संस्कृतियों और त्योहारों के साथ विविध कलाएँ भी हमारी अनूठी पहचान है। भारत बहुत सारे राज्यों का देश है, यहाँ विविध कलाएं हैं हर राज्य हर राज्य की अपनी एक अलग पहचान है। भारत के अलग अलग राज्यों के अलग अलग उत्सव मनाए जाते हैं जो हम पढ़ चुके हैं। यहाँ अलग अलग त्यौहार मनाए जाते हैं। हमारी कलाओं को इन त्योहारों और उत्सवों से अलग किया नहीं जा सकता। यानी भारत के अलग अलग राज्यों में अलग अलग त्यौहार, अलग मतलब अलग अलग समय पर अलग अलग त्यौहार मनाए जाते हैं, लेकिन वो क्या है, विविधता में एकता है। यानी मनाए तो अलग अलग राज्यों में जाते हैं, लेकिन वो चीज़ एक ही होती है। ये कलाएं जन्मोत्सव से लेकर शादी, विवाह, पूजा तथा खेती बाड़ी से जुड़ी है। यानी कि लेखक यहाँ कहना चाहते हैं हमारी कलाओं को इन त्योहारों और उत्सवों से अलग नहीं किया जा सकता। आप एक छोटा सा उदाहरण लें, विवाह के अवसर पर क्या होते हैं, नाच गाना होता है, रंगोली अल्पनाएं सस्ती है, वो सब चीज़ें होती है जो तीज त्योहारों पर होती है। यानी सारी कलाएँ, नृत्य कला उसमें आ जाती है, शहनाई वादन यानी गायन कला, गीत गाए जाते हैं, नृत्य कला, यानी सारी कलाएं एक शादी के अवसर पर आ जाती है, विवाह के अवसर पर। तो ये कलाएं हमारे क्या होती है, जन्मोत्सव यानी बच्चे के जन्म से लेकर के और शादी, विवाह, पूजा और खेती बाड़ी, फसल का कटना, फसल का बोना, इन सब चीज़ों पर तरह तरह के उत्सव मनाए जाते हैं। मनुष्य के जीवन से जुड़ी होने के कारण ही भारत की कलाएँ हमें विरासत के प्रति उत्साह और विश्वास से भर देती है। देखो, हमारा भारत एक वैदिक भारत है, सांस्कृतिक रूप से बना हुआ भारत है। हमारे भारत में क्या है, जो हमारे भारत के मनुष्य हैं उनके जीवन से जुड़ी होने के कारण ही, यानी जितनी भी कलाएं हैं सब मनुष्य के जीवन से जुड़ी हुई है। जितने भी तीज त्यौहार है, शादी ब्याह है, जन्मोत्सव से लेकर के मृत्यु तक जितने भी उत्सव है या जो भी कार्यक्रम जो होते हैं उन सब में ये कलाएँ आती है। तो भारत की ये जो कलाएं हमें क्या विरासत से प्राप्त हुई है, हमें हमारे पूर्वजों से प्राप्त हुई है। तो ये कलाएं हमें विरासत के प्रति उत्साह और विश्वास से भर देती है। हमारी कलाओं का पर्वों, त्योहारों या फसलों से जुड़ाव एक तरफ इन्हें केवल मनोरंजन यानी अलंकरण होने से बचाता है, तो दूसरी तरफ यह पहलू प्राचीन परंपरा की सतत निरंतरता को भी बनाए रखता है। क्या हमारी कलाएँ हैं, क्या हमारे जो तीज त्योहारों पर जो हम पर्व या बनाते हैं वो केवल मनोरंजन या अलंकरण यानी सजने सजाने के लिए मनाते हैं? ऐसा नहीं है। हाँ, हम इनको अपने मनोरंजन के लिए मनाते हैं, सजने सजाने के लिए मनाते हैं, लेकिन इसका मुख्य कारण क्या है, दूसरा पहलू प्राचीन परंपरा की सतत निरंतरता को भी बनाए रखता है। यानी आजकल देखो बच्चों, पहले मनोरंजन के कोई साधन नहीं थे, मनोरंजन के तीज त्योहार ही मनोरंजन के मेले लगना, तीज त्योहार मनाना, गायन, नृत्य, ये रामलीला होना, तरह तरह के रंगमंच पे नाटक होना, यही मनोरंजन के साधन थे। आजकल तो मोबाइल है, नेट है, सब कुछ है, ये मनोरंजन के साधन है, टेलीविज़न वगैरह। लेकिन पहले पुराने साधन ये थे। तो इन साधनों को बनाए रखने के लिए केवल मनोरंजन ही नहीं है, मनोरंजन तो है ही, उसके साथ इन साधनों को बनाए रखने के लिए प्राचीन परंपरा की सतत निरंतरता भी हमारे ये जो पर्व उत्सव है ये बनाए रखते हैं और हमारी कला को जीवंत रखते हैं। इस प्रकार हमारी कलाएं अतीत और वर्तमान को जोड़े रखने की कड़ी का कार्य भी करती है। हमारी कलाएं क्या है, हमारे अतीत से चली आ रही है और हमारी वर्तमान तक की कड़ी को जोड़े रखने का कार्य करती है।
उपयुक्त विवेचन से स्पष्ट होता है कि भारतीय कलाओं और भारतीय संस्कृति के मध्य घनिष्ठ अंतर संबंध पाया जाता है। आगे देखो, शास्त्रीय कलाओं का आधार जनजातीय और लोक कलाएं हैं। अपनी सहमति और असहमति के पक्ष में तर्क दें। देखो बच्चों, पौधा जो होता है वो जड़ से निकलना शुरू होता है, सीधा तने से या ऊपर से फूलों से तो पौधा नहीं उगता है ना, पेड़ नहीं बनता है, जड़ से निकलता है। कहाँ से निकलता है? ये बीज है और बीज से फिर पेड़ निकल करके उसकी शाखाएं फैलती हुई चली जाती है। उसी प्रकार हमारी कलाएं हैं। पहले कलाएं लोक से जन्म लेती है, यानी स्थानीय। हमारी सारी कलाएं क्या है? ग्रामीण कलाएं हैं, स्थान से, समूह से, आदिवासी समूह से, जनजातीय समूह से निकली है और निकल करके धीरे धीरे विकसित होती हुई ये क्या है, शास्त्रीय रूप में मतलब एक बंध गई है। जिस प्रकार भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र में हमारी इन कलाओं को बांध दिया है। लेकिन इनका बीज कहाँ है, इनकी जड़ कहाँ है? इनकी जड़ लोक में है। कहाँ है? लोक में, समूह में है। वो हम यहाँ देखेंगे। शास्त्रीय कलाओं का जो आधार है, जो जड़ है, वो जनजातीय और लोक कलाएं हैं। हम इस कथन से सहमत हैं क्योंकि जनजातीय और लोक कला शैलियों के सभी रूपों में एक व्यवस्था भी दिखाई पड़ती है जो आगे चलकर शास्त्रीय कलाओं का आधार बनी। कलाएं कहाँ से शुरू हुई? चित्रकला कहाँ से शुरू हुई? आदिकाल से। कहाँ से? पहले मनुष्य शैल चित्र बनाता था, चट्टाने काट काट के बनाता था, फिर उसके बाद वो पत्थरों को काट काट के मूर्ति बनाने लगा। धीरे धीरे वो स्वरों को पहचानने लगा, उसने अपनी भाषा बनाई और उन स्वरों को फिर उसने बांधना शुरू किया। इसके अलावा नृत्य की, पहले आदिवासी लोग थे, समूह में नृत्य करते थे, आज भी लोग समूह में नृत्य करते हैं। धीरे धीरे ये व्यावसायिक और व्यक्तिगत होती चली गई। तो ये कलाएं निकली कहाँ से? ये कलाएं समूह से निकली है, स्थान से निकली है, लोक से निकली है। तो हम कह सकते हैं जनजातीय और लोक कला शैलियों के सभी रूपों में एक व्यवस्था दिखाई पड़ती है, यानी इनका कहीं ना कहीं आधार है जो आगे चलकर शास्त्रीय कलाओं का आधार बनी। यथा शुरुआती दौर में सभी कलाओं का संबंध लोक या समूह से ही था। मैं आपको बार बार बता रही हूँ, शुरुआती दौर में जितनी भी कलाएं थी सबका संबंध किससे था? लोक से या समूह से था। अर्थात सभी शास्त्रीय कलाएं अपनी प्रारंभिक रूप से लोक कला या जनजातीय कला के रूप में थी। केरल का एक कंजू करी करके एक नृत्य है जो कि एक आदिवासी जनजातीय नृत्य है, उसी से ही भरतनाट्यम नृत्य निकला हुआ है। आगे चलकर जब इन लोक कलाओं या जनजातीय कलाओं का संबंध व्यवसाय से जुड़ा तो ये कलाएं व्यक्ति केंद्रित होती गई। जैसे चित्रकला है, पहले लोग दीवारों पे चित्र बनाया करते थे, प्राकृतिक चीज़ों से रंग बनाया करते थे। मध्यकाल आते आते ये राजाओं के उसमें चली गई, राजाओं नवाबों के और बादशाहों के उसमें चली गई, तो राजमहलों में ये सब बनने लगा और इनकी एक अपनी इमेज यानी एक अपनी एक व्यवस्था बन गई कि चित्रकला है, उसको भी मान्यता प्राप्त हुई। आप देखो मध्यकाल तक आते आते साहित्य, चित्र और संगीत तथा नृत्य कलाएं राजाओं और विभिन्न शासकों के संरक्षण में चली गई। पहले तो लोग जनरली बना दिया करते थे, सामान्य बात थी, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, जब इनमें जब विकास होने लगा, ये विकसित होने लगी, तो ये साहित्य, चित्र, संगीत और नृत्य कलाएं राजाओं और विभिन्न शासकों के संरक्षण में चली गई और धीरे धीरे शास्त्रीय नियमों में बंध गई। किसमें बंध गई? शास्त्रीय नियमों में। आपने देखा अकबर के दरबार में क्या था, नवरत्न थे जो क्या करते थे, मतलब तरह तरह की राग निकाल करके गीत गाया करते थे। कोई गायक था, कोई चित्रकार था, कोई मतलब मूर्तिकार था, अलग अलग तरीके के नवरत्न थे जो अलग अलग कलाओं में पारंगत थे। इसी प्रकार मंदिरों और महलों में विकसित होती हुई ये लोक कलाएं शास्त्रीय स्वरूप ग्रहण करती गई। यानी कि जितनी भी कलाएं हैं ये मंदिरों में, ज़्यादा करके मंदिरों में दिखाई देती थी, साथ साथ ही ये क्या है महलों में विकसित हुई राजाओं के, और ये लोक कलाएं फिर क्या हुआ, शास्त्रीय स्वरूप को ग्रहण करती हुई चली गई। गुप्त साम्राज्य में ये पराकाष्ठा पर यानी चरम पर पहुंच गई। गुप्त जो साम्राज्य था, गुप्त काल में जितनी भी कलाएं थी, गुप्त काल कलाओं का स्वर्ण काल कहलाता था। भरत मुनि के नाट्य शास्त्र में इनका शास्त्रीय स्वरूप बना। भरत मुनि ने क्या किया, इन कलाओं को समेटा और समेट करके एक शास्त्र के रूप में इनको क्या किया, विकसित किया। यानी भरत मुनि ने इन कलाओं को क्या किया, व्यवस्थित रूप दिया। तो भरत मुनि के नाट्य शास्त्र में इनका शास्त्रीय स्वरूप बना, जो कला के लिए अब तक सबसे प्राप्त महत्वपूर्ण ग्रंथ है। यानी भरत मुनि का जो नाट्य शास्त्र है उसमें संगीत कला, गायन कला, नृत्य कला सबको एक शास्त्रीय रूप दिया गया। नाट्य शास्त्र ने संगीत, नृत्य, अभिनय कलाओं को एक शास्त्रीय कला का स्वरूप दिया। शास्त्रीय कलाओं के स्वरूप को विकसित होने के बावजूद लोक कलाएं अपनी जड़ों यानी लोक अर्थात समूह से पूरी तरह जुड़ी रही। चाहे लोक जितनी भी लोक कलाएं थी वो धीरे धीरे शास्त्रीय के रूप में, शास्त्रीय कला के रूप में विकसित होती ही चली गई और नियमों में बंध गई। लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि लोक कलाएं खत्म हो गई, लेकिन लोक कलाएं अपनी जगह चलती रही और आज भी चल रही है। तो यहाँ लेखक बताना चाहते हैं कि शास्त्रीय कलाओं के स्वरूप के विकसित होने के बावजूद भी लोक कलाएं अपनी अपनी जड़ लोकों अर्थात समूह से पूरी तरह जुड़ी रही। आज भी हम देखते हैं गाँव ग्रामीण जो परिवेश होते हैं वहाँ वो अपनी लोक कलाएँ, अपनी संस्कृति, अपने तीज त्यौहार मनाते हैं, वहीं अपने तरीके के नृत्य करते हैं। जैसे कालबेलिया नृत्य, कालबेलिया नृत्य अंतर्राष्ट्रीय मतलब स्तर तक पहुंच चुका है, अंतर्राष्ट्रीय स्टेज उसको मिल चुका है, लेकिन आज भी गांवों में कालबेलिया नृत्य किया जाता है। आज भी छोटी छोटी ढाणियों में जहाँ मेले लगते हैं वहाँ भी वो कालबेलिया नृत्य किया जाता है। यानी कि वो अपनी जड़ से जुड़ा हुआ है, चाहे वो शास्त्रीय स्वरूप लेकर अंतर्राष्ट्रीय मंच तक पहुंच गया, लेकिन उसने अपनी जड़ें नहीं छोड़ी है। इसी प्रकार आज की शास्त्रीय कलाओं की जड़ें लोक समूह में है, चाहे वह चित्रकला हो, चाहे संगीत कला हो या फिर नृत्य कला हो। तो देखो बच्चों, आज हमने भारतीय कलाएं, इनके जो प्रश्न उत्तर हमारी पाठ्य पुस्तक वितान में आए उनको यहाँ पढ़ा और पढ़ करके समझने का प्रयास किया। आप इन्हें लिखने का प्रयास कीजिए और साथ ही समझने का भी प्रयास कीजिए। धन्यवाद बच्चों।